हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सब? सो, स्वागत है आपका इस बेहतरीन चैनल में। ये आपका चैनल है। सो, हम लोग आज एक रेसिप्रोकल अप्रोच के माध्यम से चीज़ों को समझ रहे हैं, जानने का प्रयास कर रहे हैं। जैसे हमने इस चैप्टर का आठ बजे अनअकैडमी पे क्वेश्चंस प्रैक्टिस किया था और आप सबको यहाँ पे थ्योरेटिकल चीज़ों को कराया जाएगा। सो, पहली दफ़ा इस सेशन में आए हैं तो इस इस चैनल को ज़रूर Subscribe कर लीजिएगा, जो लाल कलर का बटन है उसे दबा दीजिएगा और ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा। और मेरे टेलीग्राम से ज़रूर आपको जुड़ जाना चाहिए, because अगर टेलीग्राम से आप जुड़ गए तो समझिए कि डॉक्टर <laughs> बन गए, क्योंकि बहुत सारे इन्फॉर्मेशन, अब कुछ रैपिड रिवीजन नोट्स भी शुरुआत करेंगे। बीच में उसे रोक दिया गया था, कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, बट एक दो दिन में उसे हम स्टार्ट करेंगे। और हम डेली आठ बजे अनअकैडमी के ऊपर लाइव मिलते हैं, जहाँ पे चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट करेंगे, ये बिल्कुल फ्री है। और हर नौ बजे हम One Shot Series लेके आ रहे हैं आप सबके लिए। हर एक ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे को भी आपको दस बजे हम लोग पी वाई क्यू करते हैं, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और बहुत अच्छा करना चाहते हैं तो मेरे महासंग्राम बैच से आपको जुड़ जाना चाहिए, जहाँ पे अनअकैडमी के बेस्ट टीचर आपको मिलेंगे। कोड में Dr S K Singh लगाना है ताकि आपको मेरा मेंटोरशिप मिल सके और आप बेहतर से बेहतर कर सकें। और ये बहुत ही दमदार बैच है, बहुत सारा चीज़ आपको मिलेगा, अनअकैडमी के बेस्ट एजुकेटर आपको यहाँ पे पढ़ाएंगे। तो yes, we are talking about the living world, है ना। Living world से शुरू करेंगे और शुरू करेंगे यहाँ से कि what is the living, living क्या है। तो जैसे कि हमने अभी क्वेश्चन करा था अनअकैडमी के ऊपर कि लिविंग का मतलब क्या है। लिविंग का मतलब होता है कि जो रिस्पॉन्स करे, है ना, जिसका रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, है ना, रेस्पॉन्ड रेस्पॉन्ड करे, ठीक है। फिर उसके अंदर कॉन्शियसनेस हो, कॉन्शियसनेस हो। This is a character of the living organism, this is the character of living organism. तो कैरेक्टरिस्टिक्स, uh, तो इसमें बहुत सारे कैरेक्टर होते हैं, जैसे कि ग्रोथ होता है, है ना, ग्रोथ होता है, रिप्रोडक्शन होता है, ability to sense the environment and that mount the suitable response come in our mind immediately in unique feature of reproduction. तो अगर हम फीचर के बारे में बात करें, अगर हम फीचर के बारे में बात करें कि ग्रोथ के क्या-क्या फीचर्स हैं, feature of living organism, feature of living organism, तो फीचर बहुत ही अनेकों अनेक हैं और इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है ग्रोथ, ठीक है। तो ग्रोथ का मतलब होता है कि अगर सेल का साइज बढ़ जाए, है ना, वॉल्यूम बढ़ जाए, सेल ही नहीं किसी का भी साइज बढ़ जाए, वॉल्यूम बढ़ जाए, उसको हम ग्रोथ कहते हैं।
तो they can also seen in, they can also seen in non living things. Non living में भी आपको इसे देखने को मिलेगा। जैसे आपके घर के सामने कोई कूड़ा इकट्ठा कर दे और करते जाए करते जाए तो एक तरीके से ये ग्रोथ हो रहा है, एक तरीके से सारे चीज़ इकट्ठा हो रहा है, उसका मास बढ़ रहा है, वॉल्यूम बढ़ रहा है, तो growth can also seen in non living things. फिर आता है हमारा रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन का मतलब होता है कि किसी भी ऑर्गेनिज्म से कोई नया ऑर्गेनिज्म आ जाए, किसी भी ऑर्गेनिज्म से कोई नया ऑर्गेनिज्म आ जाए, तो मान लीजिए किसी की शादी हुई, दस साल हो गए, बीस साल हो गए, उससे कोई नया ऑर्गेनिज्म नहीं आ रहा, उससे कोई नया कोई पैदा नहीं हो रहा है, तो they are infertile couple, although they are living but the act of reproduction are not there, so they can not seen, not always seen, you can say not always seen, seen in living organism, seen in living organism. हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में ये देखने को आपको नहीं मिलता है। समझ में आ रही बात? तो reproduction is not seen in all living organism. The third is called growth, reproduction and, uh, जो, uh, एक मेटाबॉलिज्म है जो हम आगे पढ़ेंगे, मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म में आपको बुक में लिखा है कि yes it is a living character because the all the metabolic process are take place inside the our living system. जैसे हमने कार्बोहाइड्रेट खाया तो कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करने के लिए एंजाइम हमारे शरीर के अंदर है, प्रोटीन को डाइजेस्ट करने के लिए, डिग्रेड करने के लिए हमारे एंजाइम है। So they can also seen in a living system, seen in living organism, but yes there is exception. अगर हम बाहर करना चाहें तो पॉसिबल है। And the self consciousness, self consciousness, consciousness is the unique feature, this is a unique feature of living organism, unique feature है। और ये AIIMS में क्वेश्चन आया है, ये AIIMS में क्वेश्चन आया है कि, uh, self consciousness is unique feature of living organism and it's the defining property of the living organism, right? Defining property of living organism. So we can add more of thing like metabolism, ability to self replicate and self organized interact or emerge, uh, emerge during the emergency situation is also the list of the living organism, right? So what is a living or, uh, uh, all living organism can grow? Yes, जितने भी living organism है growth होता है, but yes they are seen in a non-living things. जैसे कि अभी मैंने बताया था आप सबको कि कूड़े का पहाड़ भी, अ, पहाड़ भी धीरे-धीरे उसके ऊपर सैंड वगैरह इकट्ठा होगा, पहाड़ भी ग्रो हो सकता है, उसका मास बढ़ सकता है, वॉल्यूम बढ़ सकता है, बट पहाड़, पहाड़ एक नॉन लिविंग है। So increase in mass, increase in a number, increase in the individual twins character are growth, इसको हम ग्रोथ कहते हैं। और multi, multi cellular organism grow by the cell organism, जितने भी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है उनमें ग्रोथ आपको सेल डिवीजन के माध्यम से मिलता है। In plant the growth by the cell division occur by the continuous throughout the life. अच्छा, uh, जो ग्रोथ होता है, growth, uh, limited in, limited in, limited in humans, है ना, लिमिटेड इन ह्यूमंस, कुछ सर्टेन एज के बाद ग्रोथ स्टॉप हो जाता है। बट ग्रोथ दूसरे एस्पेक्ट में लिखें तो growth unlimited, unlimited in plants, है ना, इन प्लांट्स अनलिमिटेड होता है ग्रोथ, है ना, till, uh, till death, till death तक, ड्यू टू, कोई बता सकता है कमेंट करके क्यों ऐसा होता है? Due to meristematic cells, meristematic cells, इसके अंदर मेरिस्टेमेटिक सेल्स होते हैं जो कि हमेशा they keep on dividing throughout the life time, keep dividing, keep dividing throughout the life time, throughout the life time, throughout life time. तो लाइफ टाइम तक ये डिवाइड होता रहता है, होता रहता है, इसलिए, अ, प्लांट में हमेशा ग्रोथ देखने को मिलेगा, बट ह्यूमन में ग्रोथ रेस्ट्रिक्ट हो सकता है कुछ एज के बाद, ठीक है। So in plant growth of cell division occur by the continuous throughout their life span. Animal में growth can seen up to the certain age, है ना, तो एनिमल में आपको कुछ सर्टेन एज तक मिल सकता है, बट प्लांट में कंटिन्यूअस होगा due to the meristematic cells. However, the cell division occur in certain tissue replace the lost cell. Unicellular organism grow by the cell division and early absorb in vitro culture, supplying the continuous number of microscope. ठीक है, तो majority of higher animals and plants growth and reproduction are mutually eventually, uh, events है। ग्रोथ भी हो रहा है, रिप्रोडक्शन भी हो रहा है, इसका शेप, साइज हर चीज़ बढ़ रहा है, and, uh, growth and, uh, and reproduction are mutually exclusive event, समझ सकते हैं हम, ठीक है। So you must resemble the increase in body mass, consider the growth. Non living object may also grow, and this is very important. Non living organism, uh, can also growth increase in body mass, criteria of the growth. Mountain, uh, that is builders, sand mountain can do also growth. Therefore the growth is not defining property of the living organism. Growth को इसलिए डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं कहते हैं। एवरीवन क्लियर? पूरा NCERT को अच्छे तरीके से समझ समझ के पढ़ेंगे ताकि आपका एक भी क्वेश्चन छूटे ना और इस NEET में बेहतर स्कोर कर सकें। So in the living organism growth from inside, हमारा ग्रोथ इनसाइड से होता है, सेलुलर सारा चीज, therefore cannot taken as defining property of the living organism and condition under which the observe by the all living organism has been explain, है ना। तो आपको ये समझ में आ गया। अब हम रिप्रोडक्शन की बात करें, मैंने एक लाइन में ही पहले टॉपिक पे लिख दिया था ये सारा चीज़, ग्रोथ होता है, रिप्रोडक्शन होता है, मेटाबॉलिज्म होता है, ताकि आप जल्दी से रिवाइज कर पाएँ। और ये पूरा चीज़ मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर भेज दूँगा ताकि आपको, अ, पता चले। तो reproduction, yes, it is a define, it's a feature of living organism. हर ऑर्गेनिज्म के अंदर रिप्रोडक्शन होता है, अमीबा के अंदर रिप्रोडक्शन होता है, ह्यूमन बीइंग के अंदर रिप्रोडक्शन होता है, हाइड्रा के अंदर रिप्रोडक्शन होता है, बैक्टीरिया के अंदर होता है, जो भी लिविंग है उसके अंदर रिप्रोडक्शन होता है। रिप्रोडक्शन का मतलब होता है कि किसी भी ऑर्गेनिज्म से कोई नया ऑर्गेनिज्म आ जाए, बट कि हर लिविंग ऑर्गेनिज्म में रिप्रोडक्शन नहीं होता है, म्यूल में नहीं होता, वर्कर बी में नहीं होता, कुछ ह्यूमन में नहीं होता, they are called infertile couple, ठीक है, they are called infertile couple, they are called infertile couple, ठीक है, ठीक है। तो reproduction otherwise characteristics of the living organism. In multicellular organism, reproduction refers to the reproduction of progeny processing feature more or less those of the parents, and, uh, yeah, those of the parents. Organism reproduced by the asexual means, है ना, हम, uh, uh, उसमें पढ़ेंगे, क्लास ट्वेल्थ में पढ़ेंगे, there are two type of reproduction, the sexual reproduction and asexual reproduction. Sexual reproduction में दो ऑर्गेनिज्म इसमें इन्वॉल्व होते हैं, they produce a different different gametes. Male organism produce the male gamete, the female organism produce the female gamete, they combine to form and there is a variation. जबकि asexual reproduction में there is a single parents are involved, uh, there is no fusion, there is no formation of gametes, so clone are formed during the asexual reproduction which is morphologically and genetically identical to the parents. The fungi multiply and spread easily due to the million of asexual spores and they produce. And, uh, lower organism like hydra, uh, इनमें budding होता है, planaria, flatworm, they, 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 they absorb true regeneration, क्योंकि प्लेनेरिया में सबसे ज़्यादा रीजनरेशन होता है, ऐसा समझा जाता है ट्रक से उसे कुचल दिया जाए फिर से वो जनरेट हो जाएगा, and that is the regeneration. कोई कमेंट करके बताएगा क्या कि हमारे अंदर कोई ऐसा कोई ऑर्गन है कि जो रीजनरेशन शो करे, हाँ थोड़ा सा कट जाए तो फिर से दोबारा आ जाए? Yes please. So the fragmented organism generate their lost part of the body and become new organism. New organism, yes, the liver is answer. थोड़ा बहुत रीजनरेशन उसमें देखा जाता है। The fungi, filamentous algae, protonema, mosses and easily multiply by the fragmentation. Protonema एक बड स्टेज होता है, फिर लीफी स्टेज आता है, फिर उस पर प्लांट बनते हैं, फिर मेल पार्ट, एंथ्रीडियम, आर्किगोनियम याद आ रहा होगा। When it come unicellular organism like bacteria, unicellular algae, amoeba, reproduction is synonymous with the growth and increase the number of cells. And we have already defined the growth, which is increase the mass, volume and all. Further, there is a many organism which do not reproduce. Although they are living organism, वो living organism है, but उनमें reproduction, उनमें reproduction देखा नहीं जाता है. They do not reproduce. Many organism they do not reproduce, like, like mule, uh, sterile worker bee, infertile human couple, etc. Therefore, they are not considered the defining property, although it is a feature of a living organism, but defining property नहीं है. इसलिए reproduction also cannot be all exclusive defining property of the living organism.
Another characteristic of life is metabolism. और NCERT की बुक कहती है कि metabolism yes it is the defining property और, uh, they are exclusive in the living organism, but, uh, they can be happen in outside the world, outside the body. So all the living organism are made up of chemical. We are chemically originated as a Oparin and Haldane. So Oparin and Haldane का हाइपोथेसिस बताता है कि हम लोग केमिकली आए हैं। These chemical are a small, big, belonging to the various classes, size, function, etc. और, uh, अलग-अलग, uh, बायोमोलिक्यूल्स से आए हैं। और हमारे शरीर में बहुत सारे केमिकल रिएक्शंस, uh, हमेशा से चलते रहते हैं। अगर हमने खाना खाया तो केमिकल रिएक्शन स्टार्ट हो जाता है, इवन नहीं भी खाया तो हमारे शरीर में चलता रहता है, ये सारे इवेंट चलते रहते हैं। This conversion are chemicals reaction are metabolic reaction. जो हमारे शरीर में ये चीज़ें चल रही हैं उसको मेटाबॉलिज्म कहते हैं। और शरीर से बाहर, अ, ये पॉसिबल है, आप, अ, कर सकते हैं सारा एटमॉस्फेयर क्रिएट करके। तो there are thousand of metabolic reaction occurring in the same time in the living organism, चाहे वो मल्टी सेलुलर है, यूनिसेलुलर है, उसमें होता रहता है। So all the plant, animal, fungi, microbe exhibit the metabolism. जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है सब में मेटाबॉलिज्म तो होता ही होता है। Sum of the total all the chemical reactions occurring, ये डेफिनेशन है कि, uh, the chemical reactions occurring in our body is called metabolism. Non living, मतलब ये यहाँ पे देखिए लिखा है no non living object exhibit the metabolism. इसलिए, uh, आप मेटाबॉलिज्म को डेमोन्स्ट्रेट कर सकते हैं outside the body, cell free system, isolated, uh, mechanism कर सकते हैं, ठीक है। तो cellular organisation of the body is defining feature of the life form. Cellular जो ऑर्गेनाइजेशन होता है, हम सेलुलरली, uh, है ना, <clears throat> सेलुलरी, uh, सेल, सेलुलर, uh, डिज़ाइन जो होता है उसे मेटाबॉलिज्म कहते हैं। And most obvious technical complications feature of all the living organism is ability to sense the surrounding or environmental response to environmental stimuli, which could be physical, chemical, biological. This is very important line. ये इससे कई दफ़ा सवाल आया है कि हमारा डिफाइनिंग फीचर क्या है, डिफाइनिंग फीचर क्या है, डिफाइनिंग फीचर क्या है। तो डिफाइनिंग फीचर क्या है कि हम, अ, एटमॉस्फेयर से, अ, इंटरैक्ट कर सकते हैं, हम, अ, अ, सेंस को समझ सकते हैं। तो यही एक फीचर है जो हमें, अ, डिफाइनिंग बनाता है। तो all organism from the prokaryote to the most complex like eukaryote like the human being can sense and response to the environmental clues. Photoperiodism effect हम, अ, अगले क्लास में करेंगे। So consciousness is therefore become a defining property of the living organism. आपको याद कर लेना है, जो consciousness is the defining property of the living organism. Consciousness is defining property of the living organism.
ठीक है, क्लियर है इतना? तो ये कुछ नहीं है। हायर क्लासेस में आप जाएंगे तो पढ़ेंगे कि कौन-कौन से इंट्रैक्शन होते हैं, कैसे हम चीज़ों को इंटरेक्ट करते हैं, क्या-क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो ये सारे स्किप कर रहा हूँ। इवन Biology हमें बताता है कि what is the story of life on earth, जैसे कि हम एवोल्यूशन में पढ़ते हैं, and biology is story of evolution of living organism on the earth बताता है कि हम लोग पहले कैसे थे, अब कैसे हैं, हम लोग आए कैसे हैं, ये Biology ही बताता है। Now we are talking about the diversity of the living organism, क्योंकि आप देखते हैं तो तरह तरह के प्लांट आपको दिखाई देते हैं, तरह तरह के एनिमल्स दिखाई देते हैं। आखिर उस प्लांट का नाम किसने रखा, उस एनिमल का नाम किसने रखा, वो एनिमल को किस क्लास में रखा गया, है ना, किस फाइलम में रखा गया, क्यों रखा गया, किस लिए रखा गया, क्या फीचर्स थे। So that is a diversity. तो diversity, the father of diversity अगर हम देखें तो फादर ऑफ डाइवर्सिटी कौन है बेटा? Father of diversity, diversity is Carolus Linnaeus, Carolus Linnaeus, and he coined, he coined binomial nomenclature, binomial nomenclature. ये आपको आना चाहिए कि इन्होंने हर चीज़ को दो कैटेगरी में डिवाइड किया, ठीक है। सो <clears throat> यस, तो each different kind of plant and animals that you see represent the different species. So that the, that refers to the biodiversity or the number or type of organism present on the earth. Bio means life, diversity means form. So we should remember here that we explore the area, even old one, new organism are continuous being identified. नए नए organism identify होते रहते हैं, उनका नाम nomenclature करते रहते हैं। As we started earlier, there are the million of plants and animals in the world. बहुत सारे वर्ल्ड के अंदर प्लांट्स और एनिमल्स हैं, और we know that बहुत सारे प्लांट्स और animals they are yet to be discover and describe, अभी हमें पता ही नहीं है। इन्हें हम लोकल नाम से पुकारते हैं, है ना, और इनका नाम प्लेस टू प्लेस चेंज भी हो सकता है, ठीक है। The local name could be vary from place to place, even within the country में भी आपको बदलाव देखा जाएगा। Probably you would recognize the confusion that would be the created if they do not find a way, means walk through the organism and we are talking about. So hence there are need to the standardize the naming of the, जैसे आ, हम जैसे आ, आप भारत में ही रहते हैं तो किसी स्टेट में उस पौधे को कुछ और बोला जाता है, किसी स्टेट में उस पौधे को कुछ और बोला जाएगा, किसी ऑर्गेनिज्म में किसी जानवर को उस स्टेट में कुछ और बोला जाएगा, किसी ऑर्गेनिज्म में कुछ और बोला जाएगा। इसलिए हमें यूनिवर्सल होने की ज़रूरत है कि उसका नाम एक हो, एक नाम हो, एक क्लास हो, ताकि हर जगह उसे सेम नाम से पुकारा जाए, है ना, और जिसे पढ़ना आसान हो जाए। तो इसलिए आया we need to standardize the naming of the living organism and particular organization of the same name all over the world. It not in India, ये पर्टिकुलर स्टेट में नहीं, पूरे वर्ल्ड में जहाँ पे भी जाए कॉकरोच को कॉकरोच ही कहा जाए, ऐसा नहीं कॉकरोच को कुछ और कहा जा रहा है, है ना। बिहार में तिलचट्टा कहा जा रहा है, मतलब पता नहीं कहाँ कहाँ से नाम निकाल देते हैं। सोचो कि कार्लस लीनियस कभी बिहार जाते तो कंफ्यूज ही आ ही जाते, अरे भैया, है ना। खैर, तो this process is called nomenclature, that is the naming of the organism. सबसे पहले नाम रखना पड़ेगा। मैं आपको कैसे पहचानता हूँ, इशिता को कैसे पहचानता हूँ, प्रतिमा को कैसे पहचानता हूँ, नाम से पहचानता हूँ। The naming is very important. So nomenclature और naming of only possible when the organism describe correctly, as we know the organism name is attached and that's का identification. Identification का मतलब जैसे तीन चीज़ें इसमें होती हैं। The first is called identification. Identification, identification में क्या होता है कि that is identify the organism, identify the organism, identify the organism, identify the organism, right, identify the organism. फिर उसके बाद क्या होता है, नेमिंग होता है, नोमेनक्लेचर, नोमेनक्लेचर, नोमेनक्लेचर मतलब naming of organism, naming of organism, उसे नामकरण करते हैं, है ना, लिख किस नाम से पुकारते हैं, ठीक है। यहाँ पे दो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि international code for botanical nomenclature है ना, आई सी बी एन, और एक होता है international code for zoological nomenclature which is called I C Z N, ठीक है। ये कोड है जिस कोड से हम पहचानते हैं, ठीक है, पहचानते हैं कि कौन कौन सा ऑर्गेनिज्म क्या है, कैसे है। The scientific name ensure that each organism has only one name and ये सारा चीज़ है। तो biologist follow universally accepted principle to provide the scientific name to known and each name has two component, each name has two component. पहला जेनेरिक नेम, पहला जो वर्ड है जेनेरिक होगा, दूसरा स्पेसिफिक स्पेसिफिक होगा, ठीक है, दूसरा स्पेसिफिक होगा। तो रूल क्या है, रूल यहाँ से लिखते चलते हैं। रूल में फर्स्ट वर्ड जो है, फर्स्ट वर्ड जो है, फर्स्ट वर्ड जेनेरिक होगा, जेनेरिक, जेनेरिक, और सेकंड वर्ड जो होगा, सेकंड वर्ड होगा जो, सेकंड वर्ड होगा वो क्या है, स्पेसिफिक है, स्पेसिफिक है। जेनेरिक का फर्स्ट वर्ड फर्स्ट लेटर अगर करें, फर्स्ट लेटर कहें तो ये कैपिटल लेटर होगा, कैपिटल लेटर होगा, और इसका स्पेसिफ-, स्पेसिफिक का जो लेटर होगा S for specific, S for small, small letter होगा। इसको आपको याद रखना है, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, इसको याद रखना है, इससे बहुत सारे काम आपके आसान हो जाएंगे। तो this system is providing the name of two component is called binomial nomenclature and this naming of system given by Carolus Linnaeus. किसने नाम दिया था बेटा ये? कार्लस लीनियस ने नाम दिया था। कार्लस लीनियस का नाम याद रखना है, ठीक है, अपना नाम भूल के इनका नाम याद करना, अभी तुम्हारा नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, इनका नाम इंपॉर्टेंट है। It been practice the biologist all over the world, और इसको हर जगह करते हैं। तो मैंगो को कैसे लिखते हैं? तो मैंगो का पहला वर्ड मैंजीफेरा क्या है बेटा? पहला वर्ड, पहला वर्ड क्या है? जेनेरिक है। और ये दूसरा वर्ड क्या है? स्पेसिफिक है। दूसरा वर्ड क्या है बेटा? स्पेसिफिक है। देखिए स्पेसिफिक का आई जो है स्मॉल लेटर है और मैंगो का एम जो है, जेनेरिक का एम कैपिटल है, देख रहे हैं फर्स्ट वर्ड जो है कैपिटल है और स्पीसीज का स्मॉल है। इसको आप रिलेट कर पा रहे हैं आप, ठीक है। Let us how to binomial name and some other universal rule you have to know कि कैसे हम बाइनोमियल नोमेनक्लेचर को लिखते हैं, इसका क्या रूल है और पूरे संसार के लोग इसे फॉलो करते हैं, ठीक है। आप सोचेंगे भैया NCERT अमेरिका वाले भी लोग पढ़ते हैं, अबे मतलब नोमेनक्लेचर तो हर जगह सेम होगा ना, है ना, मैंगो को मैंगो ही कहा जाएगा ना हर जगह, अमेरिका हो, फ्रांस हो, जर्मनी हो, इंडिया हो। तो biological name are genetically, generally in Latin and written in italics, उसे इटैलिक्स में लिखते हैं, this is very important. Yeah so the first word biological name is represent the genus while the second is component is denoted is uh, alphabet. अच्छा, बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर हम NCERT को टुकड़े टुकड़ों में पढ़ना चाहते हैं, मतलब फर्स्ट चैप्टर का एक PDF मिल जाए, सेकंड चैप्टर का एक PDF मिल जाए, थर्ड चैप्टर का एक PDF मिल जाए। तो जो मैं पढ़ा रहा हूँ फर्स्ट चैप्टर सिर्फ है, और इसका PDF मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। इस वीडियो के लिंक में आपका टेलीग्राम मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में, कमेंट में टेलीग्राम मिल जाएगा, उसमें मैं शेयर कर दूंगा, आप सोते समय से रिवाइज भी कर सकते हैं। सो वो both birds binomial name when hand written they are underline, इसे अंडरलाइन करना है। अगर आप इसे प्रिंट करोगे तो इटैलिक्स में इंडिकेट देयर लैटिन ओरिजिन। और ये क्वेश्चन मैंने आठ बजे अभी कराया था, इसका ओरिजिन कैसा है? लैटिन है। First word, first word denote the genus start with a capital letter, अभी अभी मैंने लिखा भी है, while the specific पर has small letter, example Mangifera indica, Mangifera indica. और हमारा टारगेट ये है कि NCERT का हर एक शब्द आपको समझ में आए।
देखिए सिलेक्शन कैसे होता है, सिलेक्शन का एक जरिया बताता हूँ। पहले तो आपको ये टारगेट बनाना है अपने मार्क्स का, make a target of your marks कि बायो जो बहुत स्कोरिंग है, बायो जो बहुत स्कोरिंग है, लेट मार्क्स 360, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, नब्बे बटा नब्बे ठोकना है, ठीक है। और केमिस्ट्री और केमिस्ट्री को और फिजिक्स को कम से कम डेढ़ डेढ़ सौ नंबर आना चाहिए। तो ऐसे अगर कैलकुलेट करेंगे तो आपको 660 नंबर बन रहे हैं, जो एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज का सीट श्योर कर देगा। ये टारगेट अभी से बना के चलना है कि मुझे बायो में 360 ले के लेके आना है, फिजिक्स और केमिस्ट्री में डेढ़ सौ डेढ़ सौ नंबर आ जाएंगे, काम हमारा हो जाएगा। फिर उसके बाद अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज के तरफ जाना है कि मेरा ड्रीम मेडिकल कॉलेज MAMC है, AIIMS है, किंग जॉर्ज है, AIIMS है, एफएमसी है, जो भी है। तो इसमें अब फिर 40 नंबर 50 नंबर ऐड करना पड़ेगा, वो जो कि मेहनत से होगा। अब ये 360 आएंगे कैसे? 360 आपको पता है कि NCERT से सवाल आते हैं, बट NCERT से सवाल तो आते हैं, बट NCERT का टर्म समझ में नहीं आता, याद नहीं होता, उसको एक्सप्लेन फॉर्म में क्या करें। तो इसलिए सीरीज़ का निर्माण किया गया कि NCERT का हर एक लाइन को आपको मैं समझा दूंगा और मज़ा आ जाएगा आपको, मतलब जब पढ़ेंगे तो और भी मज़ेदार चीज़ों से गुजरेंगे और हर चीज़ याद होते रहेगा। तो चलिए, name of author appear after the specific epithet and Mangifera indica Latin word है। It indicate this species was first observe by the Linnaeus, Linnaeus ने इसे किया था। क्लासिफिकेशन का मतलब है क्लासिफिकेशन ऑफ द ऑर्गेनिज्म, उसे क्लासीफाई करना बेस्ड ऑन their similarity, dissimilarity. अगर सिमिलर कैरेक्टर है तो अलग क्लास कर दिया, डिसिमिलर कैरेक्टर है तो अलग क्लास कर दिया। We recognize the group of such plants or animals or dog, cat, insect. The moment we are uh, use any of this term associated with a certain character with the organism and that group. तो ऑब्वियस है कि हम कुछ चीज़ को देखते हैं तो तुरंत उसका नाम याद हो जाता है, उसका क्लास याद हो जाता है, क्योंकि पहले से ही पैसे पहले से ही ये सारा चीज़ डिसाइडेड है, ठीक है। So all dogs, all dogs, cat, mammals, wheat, rice, plant, animals, etc. are convenient category we use the study of the organism. So scientific term, these are called taxa. Taxa का नाम आपने सुना होगा. And here you must recognize the taxa can indicate category at very different level. Plant also form a taxa, wheat is uh, also a taxa. Similarly, animals, mammals, dog, all are taxa. So they are they are taxa, they represent the whole categories. Hence, based on the characters, all living organism can be classified into the different taxa, and this process is called taxonomy. So आप में से कोई बता सकता है क्या फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कौन है?
Father of taxonomy कौन है? यस प्लीज़ कमेंट करके बताइए। फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कौन है? Again Carolus Linnaeus, Carolus Linnaeus, ठीक है। फादर ऑफ, uh, टेक्सोनॉमी कौन है? Carolus Linnaeus. तो external and internal structure along with the structure of the cells, developmental process and ecological information of the organism are essential and form the basic of modern taxonomical study, है ना। सो कैरेक्टराइजेशन, आइडेंटिफिकेशन, ये जो बेसिक पिलर है टेक्सोनॉमी का, सबसे पहले हम उसे नाम देते हैं, दैट इज कॉल्ड नॉमेनक्लेचर, फिर उसे क्लासिफाई करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं, कैरेक्टराइज करते हैं। This is the basic pillar of taxonomy, this is the basic pillar of taxonomy. तो taxonomy is not something new. Human being is always been interested in knowing more and more about the various kind of organism. हम लोग बहुत और इंटरेस्टेड हैं, particularly with reference to the own uses, ये सारे चीज़ें, है ना। So the word is systematic is again Carolus Linnaeus, systematic arrangement of all the organism. So this is a branch of studies refers to the systematic, and word systematic was derived from Latin word systema. Systema का मतलब होता है arrangement of the organism. Linnaeus, ये क्वेश्चन आया था, है लीनियस जो है use Systema Naturae as the title of his publication, and the, they include the identification, nomenclature and classification, ठीक है। और इवन सिस्टमेटिक जो होता है ये इवोल्यूशनरी कनेक्शंस भी है, they account for evolutionary relationship between the organism, कि आखिर वो ऑर्गेनिज्म का इवोल्यूशनरी हिस्ट्री क्या है, आया कहाँ से है, उसके बारे में भी बताया गया है। कुछ कैटेगरी के बारे में बात करते हैं, and they, they are called taxonomical hierarchy. तो टैक्सोनॉमिकल हायरार्की को याद करने का क्या तरीका है बताइए, बताया है मैंने, बताओ। टैक्सोनॉमिक हायरार्की, हम्म, बताइए। टैक्सोनॉमिकल हायरार्की को याद करना है तो keep pot clean, otherwise, otherwise, otherwise family, family get sick, ठीक है। कीप का मतलब होता है kingdom, kingdom, phylum, class, order, family, genus, species.
दो या दो से अधिक स्पीसीज मिलके एक जीनस बनाती हैं। दो या दो से अधिक स्पीसीज जीनस मिलके फैमिली बनाती है। दो या दो से अधिक फैमिली मिलके ऑर्डर, दो या दो से अधिक ऑर्डर मिलके क्लास, दो या दो से अधिक क्लास मिलके फाइलम, दो या दो से अधिक फाइलम मिलके किंगडम बनता है। ठीक है, किंगडम बनता है। ठीक है, तो इसके बारे में हम करेंगे, टैक्सोनॉमिकल हायरार्की के बारे में करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे चीज़ें इवॉल्व हो रही हैं। ठीक है, कैसे टेक्सोनॉमिकल क्लासिफिकेशंस को अलग-अलग चीज़ों में करा गया है। स्टार्ट विद द स्पीसीज। ये क्वेश्चन अभी आठ बजे कराया था कि term species, term species, term species was given by, हाँ जी प्लीज़ बताइए, was given by John Ray. जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं मैं यहाँ पे लिख देता हूँ और इसको मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर शेयर कर दूंगा। Basic, basic unit of, basic unit of classification, basic unit of classification is species. Basic unit of classification is species. ठीक है, basic unit of classification is species. So taxonomical study consider the individual with the fundamental similarity is called species. Uh, जिसमें fundamental similarity हो उसे हम species कहते हैं। And, uh, Mangi, um, Mangifera indica, Solanum tuberosum that is potato, Panthera leo that is lion, all three name indica, ठीक है, इंडिका, ट्यूबरोसम, लियो, जो लास्ट वाला शब्द है, है ना, ये लियो लास्ट वाला शब्द है, इंडिका लास्ट वाला शब्द है, है ना, ट्यूबरोसम लास्ट वाला शब्द है। They, they, they have, uh, uh, represent the specific F, uh, epithet, and while the first word is Mangifera, Solanum, Panthera is genera, है ना, ये तो हमें पहले से ही आता है। तो each genus may have one or more than a specific epithets represented the different organism but having the morphological similarity. For example, Panthera has another specific and Tigris, Solanum included species of Nigrum. मतलब ये सारे चीज़ें कि होमोसेपियंस में कैसे हो रहा है। जीनस, देखिए आपने क्लू समझ लिया कि दो मतलब सिमिलर स्पीसीज मिलके जीनस बनेगा। देखिए जीनस कैसे हो रहा है, तो genus comprises the group, uh, related species which has more character is common in comparison of species of other genera. कैसे एग्जांपल है, जैसे कि potato and brinjal are two different species but belong to the same genus which is called Solanum. ठीक है, दूसरा एग्जांपल हमारा क्या है, lion that is Panthera leo, leopard Panthera pardus, tigress tigris have a several common feature and all have genus Panthera. इसको हम पैंथेरा कहते हैं। ठीक है, पैंथेरा कहते हैं। फैमिली, जीनस कंबाइंड होकर फैमिली बनाती है। जैसे ये वाली फैमिली है, है ना, अ, यहाँ पे देखिए फैमिली, फैमिली जो है group related genera, group related genera से फैमिली बनेगी। और जैसे कि सोलेनम, पिटीनिया, धतुरा, ये मिलके एक फैमिली बनाती है, दैट इज कॉल्ड सोलेनेसी। ऐसे एनिमल्स में देखेंगे तो genus Panthera, genus Panthera, lion, tiger, leopard, ये जीनस बनाते हैं फेलीज, कैट वाला, फे, फेली, फेलीडिएसी, फेलीडिएसी। मतलब अब चीज़ें वो हो रही हैं, सिंक्रोनाइज हो रही हैं, छोटा सा चीज़ से बड़ा बन रहा है, किंगडम, साम्राज्य बन रहा है, ठीक है, साम्राज्य की तरफ चल रहे हैं। ऑर्डर में आ जाते हैं तो ऑर्डर मतलब कि फैमिली जुड़ के, फैमिली जुड़ के ऑर्डर बन रहा है, है ना, फैमिली जुड़ के ऑर्डर बन रहा है। तो family are based on the number of similar character, that is the order. So order of higher organism, कैसे ऑर्डर का मतलब वो है कि plant families are Convolvulaceae, Solanaceae included in order Polygonales, mainly based on the floral character. Animal में भी अगर देखें तो एनिमल में भी ऑर्डर है Carnivora include the family Felidae and Canidae. तो जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जिसे आपको जानना है, जिसे आप चीज़ों को समझ सकते हैं, जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है उसको मार्क भी करते चल रहे हैं। क्लास, क्लास जो है रिलेटेड, रिलेटेड ऑर्डर से क्लास बनता है, जैसे प्राइमेटा जिसमें मंकी, गोरिल्ला, गिबन्स आते हैं जो कि क्लास मैमल्स में आते हैं, है ना। Class mammals have a order also. फिर हमारा फाइलम आता है, बहुत बड़ा होता है, जैसे कि आप जानते हैं कि जिसमें fish, amphibian, reptiles, birds, mammals, the next higher category called phylum. ठीक है, समझ पा रहे हैं आप। कॉडेटा, फाइलम कॉडेटा है, नॉन कॉडेटा है, प्लांट में इसे डिवीजन कहते हैं। और किंगडम तो है ही है, प्लांट किंगडम है, एनिमल किंगडम है, जिसमें सारे प्लांट आते हैं, सारे एनिमल्स आते हैं, साम्राज्य है। ठीक है, चलिए तो हम इसको आगे कर सकते हैं। ये है कि pot clean otherwise family get sick, species, genus, order, class, phylum उसको है। ठीक है, तो ये सारे कैटेगरी हमने देख लिया है। यहाँ पे आपको ये चीज़ समझना है, है ना, कि मैन का बायोलॉजिकल नेम होमोसेपियंस होता है, जीनस होमो है, फैमिली होमेडेसी है, ऑर्डर प्राइमेटा है, क्लास मैमेलिया है, डिवीजन कॉर्डेटा है। इससे सवाल पूछा जा सकता है क्योंकि NCERT का टेबल है और इस टेबल से सवाल उठा लेंगे और आपसे पूछ लेंगे, तो ये टेबल आपको याद होना चाहिए। हाउस फ्लाई का साइंटिफिक नेम मूसा डोमेस्टिका है, जीनस आपको याद ही है मुस्का, मुसिया, फैमिली म्यूसिडेसी होगी, डिप्थीरिया, इंसेक्टा, ऑर्थोपोडा में आता है। मैंगो, मैंजीफेरा इंडिका, मैंगीफेरा, ये सारे चीज़, तो ये टाइटकम, ये सब चीज़ याद होना चाहिए आपको, ये टेबल आपको याद होना चाहिए। ठीक है, टेक्सोनॉमिकल एड्स से क्वेश्चन आया है। टेक्सोनॉमिकल एड्स क्या होते हैं? एड्स वाला बीमारी नहीं है, this is actually the tools, tools for Classification of, classification of, मैं ये डेफिनेशन इसलिए लिख रहा हूँ कि चीज़ों को आसानी से समझा जा सके। थोड़ा सा NCERT में कॉम्प्लेक्सिटी बहुत ज़्यादा है, बहुत कॉम्प्लेक्स चीज़ें हैं, तो इस डेफिनेशन से चीज़ों को समझना आसान हो जाएगा। This is tools for classification of organism, classification of organism, classification of organism based on, based on, based on similarity, similarities and dissimilarities, dissimilarities. समझ गए आप, सिमिलैरिटी एंड डिसिमिलैरिटी। तो taxonomical study of various species of plants and animals and other organism are useful in agriculture, the forestry industry and general in the knowing the bioresources and their industry. And this is studies which be required correct classification, identification of organism. Identification of the organism require the intensive laboratory field and their study and the collection of actual specimen of plant and their, मतलब वही है टैक्सोनॉमिकल ऐड का मतलब है कि एक ऐसा टूल्स है जिससे हम क्लासिफिकेशन को आसान बना सके, ठीक है, क्लासिफिकेशन को आसान बना सके। तो इसमें जो भी चीज़ लिखा है, they gather the informations and store along with the specimen, तो ये सारा चीज़ है, ठीक है। हर्बेरियम, इससे सवाल पूछा जाता है। हर्बेरियम शीट बनाया जाता है, तो हर्बेरियम में क्या होता है कि इसमें प्लांट का कोई भी पार्ट, लीफ को सबसे पहले उस प्लांट से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, उसे सुखाया जाता है, उसे ड्राई करा जाता है, उसे प्रेस किया जाता है हर्बेरियम शीट पे, और हर्बेरियम जाके सबमिट कर दिया जाता है, जहाँ पे कलेक्टर का नाम होता है, डेट ऑफ कलेक्शंस होता है, उसका लोकल नाम क्या होता है, स्पीसीज क्या होता है, पूरा पूरा इन्फॉर्मेशन रहता है जिसे हमें पढ़ना आसान हो जाए। इससे सवाल पूछा जाता है। तो herbarium is a store house of collected plant specimens, they are dried, press and preserve on the seed. This is the first important question. Further, the seed are arranged according to universal accepted system of classification और सिस्टम के अकॉर्डिंग काम करता है। This specimens along with the description of herbarium sheet become a storehouse and responsible the future use. The herbarium sheet carry the label providing information about the date, place of collection, English or local botanical name, family, collector name, etc. And they are बहुत ही जल्दी आप चीज़ों को क्विक समराइज कर सकते हैं चीज़ों को, है ना। तो ये हर्बेरियम का शीट है, देख पा रहे हैं, बहुत सारे कलेक्शन है, जाके उठाइए, पढ़िए और देखिए कि क्या लिखा हुआ है, है ना। Botanical garden, you must be aware about the botanical garden. So this is a collection of living plants for the reference. Plant specimens in the garden are grown identification purpose and each plant is labeled indicating the botanical and scientific name of the family.
क्वेश्चन अभी आठ बजे मैंने अनअकैडमी के ऊपर कराया था कि the famous botanical garden Kew England, है ना, famous botanical garden Kew England, and this is what, this is what, please बताइए, this is called royal botanical garden, royal botanical garden. अभी मुझे हॉस्पिटल भी जाना है, एक दो दिन मैनेज करूँगा मैं, देखता हूँ कैसे क्या चल रहा है। Royal botanical garden Kew England, ठीक है। इंडियन बोटानिकल गार्डन यहाँ देखेंगे तो Indian botanical garden, garden Howrah India Shibpur. National botanical garden Lucknow Uttar Pradesh. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। म्यूजियम, तो म्यूजियम में museum are generally setup of the educational institute such as school and colleges. Museum में क्या क्या चीज़ें कलेक्ट होती हैं? Museum has a collection preserve of plant and animal species for the study and reference. Species को कैसे यहाँ रखते हैं बेटा, स्पीसीज को कैसे यहाँ रखते हैं, तो स्पीसीज को कैसे रखते हैं, तो species are preserved and contain the jar preservative solution, preservative solution में रखते हैं, है ना, प्रिजर्वेटिव सोल्यूशन में रखते हैं। And plant and animals specimens में भी preserve in a dry specimen, उसे ड्राई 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 करते हैं। Insects are preserved in insect box collecting the killing and pinning, मार के उसे पिन कर देते हैं और उस स्पेसिमेन के अंदर ऐसा फ्लूइड हो जाता है जो उसे डिग्रेड नहीं होने देता है, सड़ने नहीं देता है, है ना, सड़ने नहीं देता है, है ना। तो large animals like birds, mammals are usually stuffed and preserve. Museum is often have collection of skeletal of the animals. Zoological park, zoo देखने जाते हो पापा के साथ, है ना, पापा पापा देखो बंदर, पापा कहते हैं अपने आप ही को देख ले बेटा, बंदर हमको दिखा रहा है। So this place where the wild animals are kept in protected environment and under the human care, which are unable to learn about the food habitat and their, their behavior. ठीक है, and their behavior. So all animals do are provided the safe as possible condition are similar and the condition are similar to the natural habitat. एकदम नेचुरल हैबिटेट की तरह होना चाहिए, है ना। तो आप दे जाके देखते हैं, गेंडा देखते हैं, हाथी देखते हैं, बाघ देखते हैं, तरह तरह के जानवर देखते हैं। Key, again what is key? Again this is a tools, this is a tools है, ये टूल्स है for identification of organism, identification, identification of, identification of organism, organism को आइडेंटिफाई करने के लिए टूल्स है, ठीक है। तो, uh, this tools, uh, taxonomical aids identify of the plants and animals based on similarity and dissimilarity, similarity and dissimilarity, right.
And, uh, the key is also based on the contrasting character, that is opposing character. They are called couplet. They represent the choice made by the options. Each statement, each statement of key is called lead, and separated taxonomical key required the taxonomical category as such family, genus. Key are genetically identical in nature, है ना। Manuals, monograph, uh, flora, they are some other means of recording descriptions. They are help to correct the identification. The flora contain, एक क्वेश्चन आया था, the flora contain the actual account of habitat and distribution of plants of a given area, that is flora and fauna. They provided the index of the plant found in the particular area. Manual किसके लिए है? Manual are useful for providing information for the identification and name of the species of a given area, and the monograph contain the information of any taxon. That's all. Thanks so much. मुझे आपको इस वीडियो के बाद कमेंट करके बताना है कि आपको ये कैसा लग रहा है, कुछ चेंजेस चाहते हैं, कुछ बदलाव चाहते हैं, कुछ कैसा चाहते हैं, प्लीज़ आप कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि मैं आपके लिए जब तक आपका एग्ज़ाम ख़त्म नहीं हो जाता मैं टिका रहूँगा, पढ़ाते रहूँगा और आपके हित के लिए काम करता रहूँगा, बिना किसी, अ, भेदभाव के और बिना किसी एक्सपेक्टेशन से, expectation in term of earning money and all. तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा, आपके कमेंट को मैं देख के पढ़ के मैं बहुत खुश रहूँगा। और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कैसा लगा ये सेशन और आपको और कैसा इम्प्रूवमेंट चाहिए, कुछ कैसा बदलाव चाहिए, प्लीज़ मुझे बताइएगा। Thank you so much, thank you so much, bye bye. हाँ, एक लास्ट इस वीडियो का लिंक अपने व्हाट्सएप के।